Hello everyone, welcome back to Desi Flavour. कैसे आप सब फ्रेंड्स? आज मैं कोई कुकिंग वीडियो लेकर नहीं आई हूँ। आज मैं एक बहुत ही यूज़फुल और स्टोरेज वीडियो लेकर आई हूँ। हम आज broccoli को कैसे लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने broccoli को स्टोर कर रखा है, तो मैं आपके साथ यही शेयर करने वाली हूँ कि हम broccoli को लॉन्ग टाइम के लिए कैसे स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैंने यहाँ पे 1.5 kg broccoli ली है, जिसको मैंने कट कर लिया है और इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। हमें एक बार वॉश ज़रूर कर लेना है क्योंकि इसमें बहुत सारे इम्प्योरिटीज़ हो सकते हैं। broccoli को आप अपने अकॉर्डिंगली छोटा या बड़े पीसेस में कट कर सकते हैं। इसके बाद हम एक पतीले में पानी गर्म करेंगे। पानी थोड़ा ज़्यादा लेंगे हम और इसमें अच्छे से गर्म होने के बाद हम सॉल्ट ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा सॉल्ट ऐड नहीं करना है, हाफ स्पून बहुत है। इसके बाद हम इसमें broccoli ऐड कर देंगे। इस तरह से हम प्रिजर्व करके रखेंगे तो हम कभी भी यूज़ कर सकते हैं और ये इजीली हम यूज़ कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि सीजनल वेजिटेबल्स या फ्रूट्स अवेलेबल नहीं होता है, अगर हम स्टोर कर सकते हैं तो क्यों ना करके रखें। तो मैंने यहाँ पे ब्रोकलीज़ को ऐड कर दिया पानी में और हमें इसको बॉईल नहीं करना है, बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। हम सिर्फ 2-3 मिनट के लिए इसको ब्लांच कर लेंगे, हमें इसको बॉईल बिल्कुल भी नहीं करना है। इस प्रोसेस से आप प्रिजर्व करोगे तो broccoli जो है बिल्कुल ताज़े रहेंगे बहुत दिनों तक। तो मैंने एक स्पून के हेल्प से अच्छे से पानी में इसको ब्लांच कर लिया है, बस और कुक नहीं करूँगी मैं। और इसके बाद मैं इसको स्ट्रेन करूँगी। सारा पानी हम इसको एक स्ट्रेनर की हेल्प से निकाल देंगे और उसको बहुत अच्छे से हम ठंडा होने तक वेट करेंगे। देखिए, मैंने सारा पानी निकाल दिया स्ट्रेनर की हेल्प से और हम वेट करेंगे जब तक ये अच्छी तरह ठंडी ना हो जाए। फ्रेंड्स, आप एक बार इस प्रोसेस को ज़रूर यूज़ करके देखिएगा, ये बहुत ही यूज़फुल है। ये जो है ठंडी हो चुकी है। अब हम इसको एक कंटेनर में फिल करेंगे। देखिए, बिल्कुल ठंडी हो चुकी है और इसमें से सारा पानी निकल चुका है। आप इस तरह से broccoli को काफ़ी दिनों के लिए स्टोर करके रख सकते हैं और जब चाहे आप उसको यूज़ कर सकते हैं। broccoli को मैंने फिल कर दिया है। अब हम इसको कवर करके फ्रीज़र में स्टोर करेंगे। आपको दिखाती हूँ आफ्टर 2 डेज़ प्रिजर्वेशन के बाद ब्रोकलीज किस कंडीशन पर है। ये देखिए, 2 दिन हो चुके हैं और ब्रोकलीज जो है अच्छे से फ्रीज़ हो चुका है। तो आप इसको इजीली निकाल सकते हैं और आप इसको जिस भी सब्ज़ी में या जैसे भी यूज़ करना है कर सकते हैं। बस आपको निकालना है, थोड़ी देर इसको बाहर रखना है और उसके बाद हम इसको यूज़ करेंगे जैसे हम मटर को यूज़ करते हैं। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एंड तक वॉच करने के लिए thank you so much.